नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वन औशदी ज्यान पीठ में वन औशदी ज्यान पीठ एक पहल है आपको वास्तवी कारवेट से जोडने का ववनस्पतियों और जड़ी बूटियों से परिचित कराने का इश्वर ने जो में धरोहर दी है परमानंद आयूर्वेद वन औशदी ज्यान पीठ के जरिये आपको इन से वा इनके स्वास्त लाबों से परिचित कराना चाहता है अश्वर गंधा इससे शायद हम सब जानते हैं और बाकी अन्य जड़ी बूटियों की तरह आयूर्वेद से भी खूब जोड़ते हैं नहीं आप गलत नहीं एक आयूर्वेदिक जड़ी बूटि ही है जिसका इस्तिमाल कई सारी बिमार्यों को ठीक करने में किया जाता है ये ऐसी जड़ी बूटियों जो आपको अंतही लाब दे सकती है बाकि अन्य जड़ी बूटियों की तरह अश्वगंदा का भी उप्योग कई सारी आईरवेदिक दवायों को बनाने में किया जाता रहा है और ऐसा ये आज से ही नहीं बलकि कई समय से चलता आ रहा है इससे पहले कि मैं आपको अश्वगंदा के धेरो फायदों में से कुछ फायदे बताओं आईए जान लेते हैं कि इस जड़ी बूटी का नाम अश्वगंदा कैसे बढ़ा अश्वगंदा का नाम दो शब्दों को मिला कर बनाया गया है अश्वगंदा की पैदावार खासकर भारत में ही होती है लेकिन आजकर इसकी पैदावार मिडल इस्ट और साउथ एफ्रिका में भी होने लगी है अश्वगंदा के पौधे पर पीले रंग का फूल आता है और उसके अंदर छोटे अकार का फल होता है आईए अब जान लेते हैं अश्वगंदा के सास्तिलाबों के बारे में जपान के National Institute of Advanced Industrial Science and Technology में ये साबित किया गया कि अश्वगंदा का इस्तिमाल काफी हद तक कैंसर सेल्स को बढ़ने में रोगता है अश्वगंदा के इस्तिमाल से तनाव, चिंता और Parkinson's जैसी समस्या को भी ठीक किया जा सकता है इस बात की पुष्टी कई सारी रिसर्चों में हुई है कि इस दवा के इस्तिमाल से दिमाग में उत्पन होने वाले तनाव और चिंता को दूर किया जा सकता है इस जड़ी बूटी के सेवन से हमारे शरी की प्रतिरक्षपरणाली को मजबूत वह स्वस्त रखा जा सकता है यदि ये स्वस्त रहेगा तो आपके शरील को भी रोगों से लड़ने की शक्ति मिलेगी अश्वगंधा थायर और ग्रंथी को भी सक्रिय करता है कहा जाता है कि थायर ग्रंथी के सक्रिय ना होनी की वज़े से आपको हाइपो थायरेडिजम जैसी समस्य हो सकती है और ऐसी समस्य में अश्वगंधा का सेवन आपको तुरंग निजात दिला सकता है डायबिटीस के रोगियों के लिए तो यह औश्वधी अम्रिट समान साबित हुई है यदि डायबिटीस के रोगी इस दवा का सेवन करते हैं तो मात तो चार हफ्तों में उनका शुगर लेवन लॉमल हो सकता है यदि दिन बर बागदोर करने के बावजूद भी आपको अच्छी नीन नहीं आती तो आपके लिए अश्वगंधा से बैतर विकर्प हो ही नहीं सकता कहा जाता है कि अश्वगंधा का नियमित सेवन ना सिर्फ आपकी चिंता और तनाव को दूर करता है बलकि अच्छी नीन प्रदान करने में भी मदद करता है ये तो रहे कुछ फाइदे अश्वगंधा के चलिए अब हम जान लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में साइड इफेक्ट वर्ड सुनने के बाद आपको ड़नी की आवश्वक्ता नहीं है जैसे हर किसी ओश्वगंधा के कुछ फायदे और कुछ नुकसान होते हैं उसी प्रकार अश्वगंधा के भी कुछ फायदे और कुछ नुकसान है लेकिन फरक सिर्फ इतना है कि से अधिक करते हैं तो आपको पेट दर्थ उल्टी यह डायरे जैसी समस्या होगी लेकिन वो भी इतनी खतरनाक नहीं होगी कि आपका स्वास्त हस्से जादा प्रभावित हो यदि आप चाहते हैं कि आपको ऐसी किसी समस्या का सामना ना करना पड़े तो मैं आपको www.paramanatayurved.com इस पे जाएं और कंसल्ट आर डॉक्टर फॉर फ्री के लिंक पर क्लिक करें इस लिंक के द्वारा बिना किसी चार्ज के आप हमारे आयरवेदिक चिकल सक्से सलहा कर पाएंगे यदि आप चाहें तो किसी भी प्रकार की आयरवेदिक औशिदी को हमारे इस साइ इदा देते हैं फ्री होम डिलिवरी की और ऐसा करने वाली हम इस देश की एक मात्र कंपनी है यदि आप चाहें तो हमसे ओशिदियां ऑनलाइन के साथ साथ ऑफ्लाइन तरीके से भी मंगा सकते हैं उसके लिए बस डाइल करें ट्रिपल नाइन ट्रिपल जीरो 4674 इस नंबर 10-15 प्रतिशत तक का यदि आप चाहें तो ओशिदियों को हमारे वी आईपी ओडर फॉर्म के द्वारा भी मंगा सकते हैं बस हमारी वेबसाइट के होम पेज़ पे जाएं वहां आपको वी आईपी ओडर फॉर्म मिलेगा उस फॉर्म के द्वारा किसी भी प्रिकार की प्रिमानंद आयर्वेद ऐसा क्यों कर रहा है हम सिर्फ ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि जो लोग अपने रोगों को आयर्वेदिक तरीके से ठीक करना चाहते हैं उन्हें निराशना होना पड़े आज की मेरी इस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी यदि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेय करना ना भूले साथी साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मैं आपको अगली बार फिर से आयूर्वेद और आयूर्वेदिक दवायों के बारे में जानकारिया दे पाऊं। अगली बार में आपसे फिर मिलूंगी एक नई आयवेदी कौश दी और उसे मिलने वाले बहुत सारे लाबों के साथ तब तक के लिए नमस्कार